राम राम, मेरे सामाजिक परिवार के सभी सदस्यों को यथोचित अभिवादन। GretaThunberg गलती से उन्होंने एक TOOLKIT क्या जारी कर दी। भारत में और दुनिया भर में भारत विरोधियों की जो पूरी श्रृंखला है वो सामने आ गई। और इसीलिए ये जो वीडियो है ये आपको बहुत स्पष्ट तौर पर बता देगा कि आखिर 21 वर्ष की लड़की से सरकार क्यों डर रही है, आखिर 16 वर्ष की लड़कियों से सरकार क्यों डर रही है, आखिर विश्वविद्यालयों में पढ़ने वाली लड़कियों से सरकार क्यों डर रही है, आखिर क्या हो गया है कि पर्यावरण की चिंता करने वाले सरकार को चिंतित कर रहे हैं। इस वीडियो के खत्म होते इन सभी सवालों के जवाब, ये पूरी जिज्ञासा आपकी समाप्त हो जाएगी, ऐसा मुझे यकीन है। और वैसे तो ये विषय ऐसा है कि इस पर घंटों में बात कर सकता हूं और लंबे समय तक ये बातचीत हो सकती है आपसे, लेकिन मैं कुछ बहुत छोटी-छोटी और बहुत महत्वपूर्ण बातें बताऊंगा। ये उन्हीं लोगों के लिखे पढ़े से बताऊंगा जो लोग खुद को लगातार एक्सपोज कर रहे हैं। GretaThunberg ने वो TOOLKITEXPOSED की, अब ये सारे लोग अपने लिखे से एक्सपोज हो रहे हैं। सबसे पहले एक तो ये मैं बताऊं कि बहुत अच्छा एक Twitter ट्रेंड शुरू हुआ है, एट द एज ऑफ 21, 21 वर्ष की उम्र में, और मुझे बड़ा अच्छा लगा, एक महिला हैं राजेश्वरी कोरी, जो भारत की पहली महिला है जो नेवल वॉरशिप पर तैनात हुई 1997 में। उन्होंने एक वाक्य लिखा है कि हॉस्टल में वो थी 18 वर्ष की उम्र में, और हॉस्टल की जो, अ, कहें कि खाने वाने को लेकर कुछ था, कुछ उन लोगों ने आंदोलन आंदोलन किया, तो उनके पिता ने कहा कि यही अगर होगा तो मैं तुमको यहां से निकाल लूंगा और ये नहीं होना चाहिए। उसके बाद उन्होंने बताया कि 21 वर्ष की उम्र में मैं सीधे ये पोस्टिंग मिली। अभी जो उनकी पोस्टिंग है वो डेप्यूटी कंट्रोलर हैं सिविल डिफेंस महाराष्ट्र की। ये है, और ऐसी ढेर सारी कहानियां हैं, आप लोग भी जाइए, अगर Twitter पर हैं, दूसरी जगह है तो उनको पढ़िए, बड़ा आनंद आ रहा है। क्योंकि ये कहा जा रहा है कि 21 वर्ष की एक लड़की से, एक महिला से, एक बालिका से, एक बच्ची से, जो आप कहें, हालांकि बच्ची नहीं कहेंगे, उस लड़की ने सरकार को डरा दिया क्या, और उसको क्यों गिरफ्तार कर लिया? वो तो बेचारी फ्राइडे फॉर फ्यूचर्स, फ्यू, हाँ, फ्राइडेज फॉर फ्यूचर्स ये चलाती थी, जैसे वरवर राव फ्राइडे वो, अ, फ्रेंड्स ऑफ लिटरेचर चलाते थे।
वही वरवर राव जो सीआरपीएफ जवानों की हत्या को माओवादियों के, वो कहते हैं कि माओवादी को तो हत्या कर ही देना चाहिए, सीआरपीएफ वाले उनके क्षेत्र में चले गए थे। ये इस तरह की स्थिति है। लेकिन अब इससे थोड़ा एक कदम आगे बढ़ते हैं। DishaRavi ने GretaThunberg को जो WhatsApp किया है वो क्या किया है? WhatsApp किया है, I am sorry but our names are on it, we can literally get UAPA against us. क्या कह रही है DishaRavi GretaThunberg से? तो एक तो इससे ये कि अब आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं कि आखिर कैसे GretaThunberg ने वो ट्वीट कर दिया। किसानों का मसला था, किसानों का आंदोलन था, चलो खालिस्तान समर्थक सोचे कि पंजाब का मसला है, वहां से रोज लतियाए जाते हैं, पिटते हैं, तो चलो इसी बहाने कुछ कर लेते हैं। लेकिन ये GretaThunberg कहां से आई, फिर रियाना कहां से आई, फिर मीना हैरिस कहां से आई, और मो धालीवाल का कनेक्शन क्या है, ये सब सामने आया। और अब ये समझ में आ रहा है कि ये तो रूटीन बातचीत थी। जैसे WhatsApp पे हम अपने दोस्तों से बहुत क्लोज ग्रुप में बात करते हैं, उस तरह से ये इंटरनेशनल नेटवर्क में बात हो रही थी। भारत के किसान आंदोलन को जरिया बनाने की, भारत के खिलाफ गृहयुद्ध जैसी स्थिति करने की, हैशटैग चलाना, फिर हिंसा करना, 26 जनवरी को शर्मसार करना, ये सब उसका हिस्सा था। अब जो ये बातचीत है WhatsApp चैट, ये बता रहा है कि DishaRavi ये कह रही हैं GretaThunberg से कि अब कुछ हो नहीं सकता, माफ करना मुझे, लेकिन हमारे नाम उसमें हैं और हमारे ऊपर निश्चित तौर पर यूएपीए लगेगा। अब यूएपीए क्यों लगेगा? ये अगर दोनों एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट हैं तो इनको यूएपीए के बारे में बात करने की क्या जरूरत है? दरअसल ये environmental activist unlawful activity prevention act की बात इसलिए कर रही हैं कि इन दोनों ने भारत विरोधी गतिविधि ऐसे की है, एक ने भारत में रहते हुए बेंगलुरु में, एक ने भारत के बाहर रहते हुए, जो उनको पता है कि ये भारत की धरती, भारत की जमीन के कानून के लिहाज से गलत है और उनको सबसे कड़ी जो कानूनी प्रक्रिया है उससे गुजरना पड़ सकता है, नॉन बेलेबल वारंट होगा और तय है ये। अब वो कह रहे हैं कि हम वकील से बात करेंगे, ये सारी बातें हो रही हैं। अब जरा उसके आगे आइए। ये जब DishaRavi और वो दोनों बात करते हैं और उसमें लिखते हैं नॉट टू से एनीथिंग, इसका मतलब क्या हुआ? और कमाल की बात यह है, ये सारे WhatsApp अब किसी एक चैनल या एक अखबार या एक मीडिया हाउस के पास नहीं है, अब ये सभी के पास हैं। और मुझे तो लगता है कि दिल्ली पुलिस को, पुलिस को ये पूरे देश को जारी कर देना चाहिए जिससे पता तो चले कि 21 वर्ष की लड़की कर क्या रही थी। जब दूसरी महिलाएँ, दूसरी लड़कियाँ वो देश का नाम रोशन कर रही थी, तो ये एनवायरमेंटल एक्टिविज्म के नाम पर देश का ही पूरा का पूरा एनवायरमेंट खराब करने की कोशिश कर रही थी। और जरा आप उससे आगे आइए, जयराम रमेश ने जो लिखा है, Delhi police on rampage after DishaRavi, it is now the turn of another young women NikitaJacob, more will no doubt follow. This is तानाशाही in new India called Amit Shahi. परेशान हैं लोग। 370 जब से हटा, जब से कश्मीर के नाम पर प्रोपेगेंडा खत्म हो गया, जब से ये स्थिति बन गई कि अब तो कोई न मंच पे बुला रहा है, न कोई भाषण देने को कह रहा है, और कश्मीर पे आप उल्टी सीधी बात करेंगे तो जेल जाएँगे। अभी तक ये इसी सब पे फंडिंग हो रही थी, इसी सबसे सारी दुकान चल रही थी, इसी सबसे भारत विरोधी गतिविधियाँ हो रही थी। कश्मीर हो या बस्तर हो या आ, दूसरी जगह हो, गढ़चिरौली हो या देश का कोई भी हिस्सा हो, ये सारे तार उसी तरह से जुड़े हुए थे। फिर वो भीमा कोरेगांव में हिंसा करानी हो, बस्तर में करानी हो, देश के दूसरे हिस्से में करानी हो, कश्मीर में करानी हो या पूर्वोत्तर में करानी हो। और इसीलिए जयराम रमेश कह रहे हैं, और ये NikitaJacob कौन है? NikitaJacob और Shantanu, इन दोनों के नाम भी इस रिपोर्ट में हैं। जब 4 फरवरी को दिल्ली पुलिस ने कहा था, तो उससे पहले दो, जिनको हम कहते हैं ना कि दो जो बड़े बयान आए थे, उसमें एक बयान आम आदमी पार्टी की तरफ से भी था कि ये जो देशद्रोही घटना लाल किले पर हुई है, भारतीय जनता पार्टी का नजदीकी दीप सिद्धू उसने कराया है, उसको गिरफ्तार कीजिए। और जब DishaRavi गिरफ्तार हुई तो कह रहे हैं कि ये तो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर हमला है। राहुल गांधी, कांग्रेस, ये भी बड़े टूट पड़े थे और ये लिख रहे हैं राहुल गांधी, बोल की लब आजाद हैं तेरे, भारत में बोल की लब आजाद हैं तेरे कहने वाले वो तानाशाही के समर्थक वामपंथी विचार के संगठन हैं जो पूरी तरह से चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के प्रोपेगेंडा, माउथ पीस, उनकी मशीनरी, उनके तंत्र से ज्यादा कुछ नहीं। और वही बोल के लब आजाद हैं तेरे, राहुल गांधी बोल रहे हैं। यानी कांग्रेस पार्टी की ये दुर्दशा हो गई कि देश विरोधी वामपंथी उनका सब कुछ तय कर रहे हैं। अब जरा आगे आ जाइए, Shantanu चले गए हैं औरंगाबाद बेंच बॉम्बे हाई कोर्ट की, कह रहे हैं कि anticipatory bail, transit anticipatory bail कल सुनवाई होगी। ये उनके वकील जो है सतेज जाधव, वो बताया उन्होंने। अब चूंकि टूल किट के मामले में इनके खिलाफ भी नॉन बेलेबल वारंट है, अब महाराष्ट्र में क्या सरकार दबाव बनाएगी? क्या उस बेंच को जाएगा जो इनके पक्ष में कुछ फैसला दे, कुछ राहत दे? क्या उसको ये बताया जाएगा कि नहीं ये बहुत जरूरी है? और जब ये सब सुनवाई करें अदालतें, तो जरा दो चीजें ध्यान में रखें। कविता कृष्णन वामपंथी महिला लगातार देश विरोधी गतिविधियों में लिप्त रहती है, दिन रात देश में आग लगाना चाहती है, भड़काऊ बयानबाजी करती है, एक नहीं जाने कितने इसके ऐसे ट्वीट होंगे, लेकिन वो सब छोड़िए, अभी वाला बात कर लेते हैं। As I had warned, the FIR against the toolkit shared by GretaThunberg is no joke. It is the latest flimsy pretext for a witch hunt of activists in India. A 21-year-old student and Friday for Future activist in Bangalore has been picked up for questioning on this pretext. अब पहले तो ये झूठ बोल रही है, ये कोई प्रीटेक्स्ट पे नहीं, बाकायदा जो सबूत है, बाकायदा जो WhatsApp चैट है, बाकायदा जो डेटा डिलीट किया गया है, बाकायदा जो टूल किट की एडिटिंग हुई है, उस सबसे। अब वो डर कितना बड़ा है वो मैं बताऊं आपको, इससे पहले जरा प्रशांत भूषण का ट्वीट देख लेते हैं तो थोड़ा और समझ में आएगा। वो भी एक कोई लीगल उन्होंने बना रखा है। Our statement on Delhi police illegal and malafide arrest of environmental activist DishaRavi for playing a small role in preparing a digital campaign toolkit for the farmers protest. The magistrate in mechanically remanding her to police custody also abdicated his responsibility. ये कौन कह रहा है? वो प्रशांत भूषण जो सर्वोच्च न्यायालय की अवमानना का दोषी है, सिर्फ और सिर्फ अपनी पारिवारिक विरासत को खा रहा है और जो सिर्फ और सिर्फ यही सब करके लोगों पर आरोप लगा के, माननीय न्यायाधीशों पर आरोप लगाकर, व्यवस्था को गलत कहकर और अपनी दुकान चलाता है, लेकिन इसके लिए वो सर्वोच्च न्यायालय की अवमानना का दोषी पाया जा चुका है। और यही वो व्यक्ति है प्रशांत भूषण जो कश्मीर पर विवादित बयान देकर पिटा था अपने चैम्बर में। अब जरा आ जाइए इसके बाद, एक साहब हैं उन्होंने ट्वीट किया टूल किट की फ़ोटो, टूल किट मानिए रिंच विंच, और उस टूल किट की फ़ोटो के साथ लिखा, if you are in India please consider the possible consequences before sharing this tool kit. उन्होंने मज़ाक बनाया लोकतंत्र का। टूल किट जो GretaThunberg और DishaRavi वाली है, उसको इस टूल किट से कह के और बहुत मज़ाक बनाया। टूल किट मदद में कोई किसी को देता है, लेकिन ये देश को आग में झोंकने वाली टूल किट थी। उसका ये साहब, ये कौन है? पीटर फ्रेडरिक कौन है ये? पीटर फ्रेडरिक हैं saffron fascist India's Hindu nationalist rulers, इस पुस्तक के लेखक। और पीटर फ्रेडरिक की जो पुस्तक है saffron fascist India's Hindu nationalist rulers, उसमें संघ को भरपूर गालियाँ देने वाले लोगों ने लिखा है। भारत के कुछ पत्रकार हैं, कुछ क्रिश्चियन मिशनरीज वाले हैं, और ये पीटर फ्रेडरिक वही हैं जिनको लगातार भारत में, जिसको हम बार बार कहते हैं ना कि कुछ ऐसे चेहरे तैयार किए जाए, और इसके बारे में डिसइंफो लैब उन्होंने बहुत ज़बरदस्त एक रिपोर्ट तैयार की है, बहुत ज़बरदस्त रिपोर्ट तैयार की है। सत्रह ट्वीट हैं और उसमें उन्होंने बताया है कि कैसे ये पीटर फ्रेडरिक और भिंडर, भिंडर कौन है? भिंडर हैं ये साहब भजन सिंह भिंडर, कैलिफ़ोर्निया यूएसए से, जो कई बार भारत में आर्म सप्लाई की कोशिश कर चुके हैं। इन दोनों ने मिलकर कैसे कई मौकों पर यह कोशिश की और अब एक बार फिर से इसमें ये इन्वॉल्व हैं। वो पीटर फ्रेडरिक इसको शेयर करते हैं, इनका भी नाम उस टूल किट के बनाने वालों में है। अब सबसे आखिरी टिप्पणी, और मैं इस टिप्पणी को करूँगा तो आपको समझ में आएगा कि दिल्ली पुलिस के हाथ क्या लग गया है। और जो लोग कहते हैं कि भारत की सरकार, भारत की पुलिस, भारत के गृह मंत्री, भारत की सरकार कुछ नहीं कर पा रही है, तो कर तो बहुत कुछ रही है। मोहम्मद जुबैर, मोहम्मद जुबैर कौन है? ये है ऑल्ट न्यूज का को फाउंडर, जो कहता है कि हम फैक्ट चेकर हैं, लेकिन दरअसल ये लेफ्टिस्ट एजेंडा को आगे बढ़ाने वाला एक मंच है। ये फैक्ट चेकर नहीं है। मैंने भी फैक्ट चेकिंग का ऑनलाइन कोर्स किया तीन दिनों का, और ऑल्ट न्यूज से भी प्रतीक सिन्हा उसमें एक सेशन लेने आए थे। और मैं नेशनलिस्ट नैरेटिव के लोगों से अपील करूँगा कि आप लोग जरा इन टूल्स के बारे में समझिए, वरना वो ToolkitExposed होगी तब तो आप जानेंगे, वरना नहीं जानेंगे। ये लोग उसी तरीके से चार बातें कह के फैक्ट चेकिंग के नाम पर आपको डिस्टॉर्टेड फैक्ट्स दे रहे हैं। मिस इंफॉर्मेशन, डिस इंफॉर्मेशन जिसको ये पढ़ाते हैं वो खुद फैला रहे हैं।
तो ये मोहम्मद जुबैर क्या लिखते हैं? मोहम्मद जुबैर दरअसल कन्फेशन कर रहे हैं इस पूरी जमात को जिसको दिल्ली पुलिस पकड़ रही है, पकड़ने जा रही है, उसकी सच्चाई पर। ये लिख रहे हैं हेलो गूगल इंडिया टैग करके, Google Sundar Pichai, are sources of Times Now and Republic correct? Did Google released share the information which led to arrest DishaRavi, a Fridays for Future activist? बात यहीं खत्म करता हूं। मोहम्मद जुबैर ने कहा है कि क्या रिपब्लिक और टाइम्स नाउ पर जो खबर चल रही वो सही है सोर्सेज के हवाले से कि गूगल ने वो जानकारी दे दी जिसकी वजह से दिशा रवि की गिरफ्तारी हुई। अब गूगल कोई झूठी जानकारी तो देगा नहीं। इसका मतलब इन लोगों को पता चल गया है कि जो सरकार ने और दिल्ली पुलिस ने कहा था कि हम गूगल से भी जानकारी लेंगे और उसके आधार पर लोगों को गिरफ्तार करेंगे, किसने टूल किट बनाई, किसने डॉक्यूमेंट शेयर किया, किसने एडिट किया, किसने किसने कब कब क्या क्या कहा। मोहम्मद जुबैर कह रहा है कि हां, अगर गूगल ने ये किया है तो ये ठीक नहीं किया है। यानी इन कुकर्मियों का, इन चोरों का, इन पापियों का पाप किसी के सामने आना नहीं चाहिए, तब वो प्राइवेसी हो गई, निजता हो गई। ये किसी के भी बेडरूम में जाके झांक लें फैक्ट चेकिंग के नाम पे, वो ठीक है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि क्या हो रहा है। आप यकीन मानिए, अभी सिर्फ NikitaJacob और Shantanu की नहीं, बहुतों की गिरफ्तारी होने वाली है और ये सब बाकायदा तथ्य प्रमाण के आधार पर होगी। गूगल से बहुत कुछ दिल्ली पुलिस को मिल चुका है। और जो लोग ये कह रहे हैं कि देशद्रोह का आरोप कैसे लगा देती हैं सरकारें, तो बस एक जानकारी यहीं खत्म कर देता हूं। अब तो आप जान ही गए होंगे कि दिशा रवि के मामले में क्या-क्या हो रहा है। कंगना रनाउत ने बॉम्बे हाई कोर्ट से कहा है कि मेरा कोई भी ट्वीट ऐसा नहीं है जो भड़काए लोगों को, वायलेंस कराए, हिंसा कराए। ये किस मामले में? देशद्रोह के मामले में। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। और जाहिर है कि अभी कुछ दिन मैं यात्रा हूं, यात्रा में हूं दो चार दिनों के लिए, तो तब तक थोड़ा सा बातचीत कम हुआ करेगी। मैं कोशिश करूंगा कि ऐसे Videos रिकॉर्ड करके डाल दूं, नेटवर्क की दिक्कत बाहर होती है। बहुत बहुत धन्यवाद।